वफादार नेवला एक काव में एक किसान अपने पत्नी और नन्हे बच्चे के साथ रहता था एक दिन काम के बाद जब किसान अपने घर लोट रहा था तब अपने साथ एक छोटा सा नेवला घर ले आया उसने अपने पत्नी से कहा हमारे बच्चे के साथ हम इस नेवले को भी पालेंगे एक दिन किसान की पत्नी अपने बच्चे को पालने में सुला कर बाजार जाना चाहती थी लेकिन अपने बच्चे को नेवले के पास अकेला नहीं छोड़ कर जाना चाहती थी तो उसने बच्चे को अपने पती के पास छोड़कर बाजार चली गई वो जल्दी ही बाजार जाकर टोकरी भर किराना और तरकाया ले आई उसने देखा कि आंगन में नेवला बैठा हुआ था उस नेवले के मुव में खून को देखकर चिलाई खून खून तुमने मेरे बच्चे को मार डाला उसने अपनी पूरी ताकत से नेवले को मारा और अंदर बच्चे को देखने के लिए चली गई अंदर बच्चा चैन से सो रहा था पालने की नीचे एक सांप खून में लदपत मरा पड़ा था तब जाके उसी समझ में आया कि नेवले ने सांप को मार कर बच्चे को बचाया है वो नेवले के पास गई तुमने सांप को मार कर मेरे बच्चे को बचाया है लेकिन नेवला उसी सुन नहीं सका क्योंकि वो मर चुका था स्त्री नेवले के सामने जुप कर रोनी लगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत बूलना